Hello everyone, I am Himanshi. Welcome to Civil Panda audio article. आज हम डिस्कस करेंगे वन अक्टूबर के सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs के बारे में, साथ ही इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में किस कंट्री ने अर्थ सरफेस को मॉनिटर करने के लिए लैंडसैट नाइन सैटेलाइट लॉन्च किया है? तो इसका आंसर है अमेरिका के नासा। अमेरिका के नासा ऑर्गेनाइजेशन ने अर्थ सरफेस को मॉनिटर करने के लिए लैंडसैट नाइन सैटेलाइट लॉन्च किया है। दोस्तों बात करें नासा की तो इसकी फुल फॉर्म बनती है National Aeronautics and Space Administration. ये एक अमेरिकन स्पेस एजेंसी है। इसकी स्थापना की गई थी 29 जुलाई 1958 को। हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी। मोटो है for the benefit of all और चेयरपर्सन है बिल नेल्सन। अब बात कर लेते हैं अमेरिका कंट्री की। इसकी कैपिटल है वॉशिंगटन डीसी, जो कि पोटोमैक नदी के किनारे बसी है। करेंसी है डॉलर। प्रेसिडेंट है जो बाइडेन, जो कि फोर्टी सिक्स नंबर के हैं। वाइस प्रेसिडेंट है कमला हैरिस, जो कि फर्स्ट फीमेल वाइस प्रेसिडेंट है और इनका संबंध तमिलनाडु राज्य से है। हाल ही में तुलसा रेस मसाकेयर यानी कि तुलसा जाति हत्याकांड की हंड्रेड वर्षगांठ देखी गई है। ये यूएसए से रिलेटेड है दोस्तों, इसका नाम आपको याद रखना है। Blue Hills, Black Hills, Green Hills USA में स्थित है। मालाबार एक्सरसाइज 2021 गुआम आइलैंड यूएसए में हो रही थी और इसका ट्वेंटी फिफ्थ एडिशन था। इंडिया, यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया ने पार्टिसिपेट किया था। इंडिया और अमेरिका के बीच होने वाली मिलिट्री एक्सरसाइज है कोप इंडिया, टाइगर ट्रैम्प, वज्र प्रहार। और हाल ही में इंडिया और अमेरिका ने हाइड्रोजन और बायोफ्यूल पर टास्क फोर्स का शुभारंभ किया है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं यूएसए के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में रोजा बॉन्डेड रमजाने को किस देश की first women prime minister appoint किया गया है? तो इसका आंसर है तुनीशिया। तुनीशिया में रोजा बॉन्डेड रमजाने को first women prime minister appoint किया है। दोस्तों इंपॉर्टेंट है, इनका नाम आपको याद रखना है। तुनीशिया एक अफ्रीकन कंट्री है दोस्तों, इसकी कैपिटल है ट्यूनिश, करेंसी है दिनार। नेक्स्ट, हाल ही में जारी I I F L Hurun India rich list 2021 में कौन टॉप पर है? तो इसका आंसर है Mukesh Ambani. Mukesh Ambani I I F L Hurun India rich list 2021 में टॉप पर है। सेकंड नंबर में है गौतम अदानी और एक नाम आपको और याद रखना है दोस्तों, शाश्वत नकरानी का, जो कि यंगेस्ट हैं इस लिस्ट में और ये फाउंडर हैं भारत पे ऐप के। इनकी उम्र केवल सिर्फ 23 इयर्स है। तो ये सारे नाम आपको याद रखने हैं दोस्तों। नेक्स्ट, हाल ही में किसने निधि 2.0 स्कीम का उद्घाटन किया है? तो इसका आंसर है ओम बिरला। ओम बिरला जो कि प्रेजेंट लोकसभा स्पीकर हैं, इन्होंने निधि 2.0 स्कीम का उद्घाटन किया है।
निधि का फुल फॉर्म बनता है दोस्तों national integrated database of hospitality industry. ये मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म की स्कीम है जिसमें टूरिज्म सेक्टर में डिजिटलाइजेशन और बिजनेस को प्रमोट करना है। तो ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको इसका नाम याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ ने किस सिटी में निर्भया एक पहल की शुरुआत की है? तो इसका आंसर है लखनऊ। लखनऊ में योगी आदित्यनाथ ने सिटी में लखनऊ सिटी में निर्भया एक पहल की शुरुआत की है। इस स्कीम के तहत पिंक बूथ स्थापित किए जा रहे हैं और पुलिस स्टेशन में वुमेन डेस्क भी खोले जा रहे हैं। तो इसे आपको याद रखना है। लखनऊ जो कि कैपिटल है उत्तर प्रदेश की और गोमती रिवर के किनारे उपस्थित है। चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ, गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। यूपी गाजियाबाद की एक अभिजीता गुप्ता का नाम आपको याद रखना है। ये वर्ल्ड की यंगेस्ट राइटर बनी है और ये सिर्फ केवल सेवन इयर्स की हैं। यूपी के नोएडा के देश का पहला स्वचालित वेस्ट प्लांट खोला जाएगा। पेपरलेस बजट प्रस्तुत करने वाला पहला भारत का राज्य यूपी ही है और देश का पहला चमड़ा पार्क कानपुर यूपी में खुला है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं यूपी के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में यूएसआईबीसी यानी कि यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल किसे ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड देगा? तो इसका आंसर है शिव नडार। शिव नडार को यूएसआईबीसी यानी कि यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल के द्वारा ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड दिया जाएगा। इनका नाम आपको याद रखना है शिव नडार का। ये फाउंडर हैं एच सी एल टेक्नोलॉजी के। बात करें एच सी एल टेक्नोलॉजी की तो इसकी स्थापना की गई थी 1976 में। हेडक्वार्टर है नोएडा। इसकी चेयरमैन है रोशनी नडार जो कि डॉटर हैं शिव नडार की। तो इनका भी नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में एनपीसीआई या, यानी कि national payments corporation of India ने किस बैंक के साथ समझौता किया है? तो इसका आंसर है येस बैंक। येस बैंक के साथ एनपीसीआई ने समझौता किया है दोस्तों, आपको ये फैक्ट याद रखना है। बात करें एनपीसीआई यानी कि national payment corporation of India की, तो इसका गठन किया गया था 2008 में। हेडक्वार्टर है मुंबई महाराष्ट्र। चेयरमैन है विश्व मोहन महापात्रा। अब बात कर लेते हैं येस बैंक की, तो इसके हेडक्वार्टर है मुंबई। इसको गठन किया गया था 2004 में और सीईओ हैं प्रशांत कुमार। नेक्स्ट, हाल ही में इंडिया में रियल एस्टेट के लिए सबसे हरा भरा शहर किसे चुना गया है? तो इसका आंसर है दिल्ली। दिल्ली को रियल एस्टेट के लिए सबसे हरा भरा शहर चुना गया है इंडिया के लिए और इसकी वर्ल्ड रैंकिंग 63 है। फर्स्ट रैंक में कौन है दोस्तों? तो वो है लंदन सिटी, इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में किस स्टेट गवर्नमेंट ने गुटखा पान मसाला पर लगे बैन को सितंबर 2020 तक बढ़ा दिया गया है? तो इसका आंसर है हरियाणा। हरियाणा स्टेट गवर्नमेंट ने गुटखा पान मसाला पर लगे बैन को सितंबर 2022 तक बढ़ा दिया है दोस्तों। बात करें हरियाणा की तो इसकी कैपिटल है चंडीगढ़। गठन किया गया था 1 नवंबर 1966 को। सरदार हुकुम सिंह पार्लियामेंट्री कमेटी की सिफारिश में हरियाणा स्टेट का गठन हुआ था। चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर, गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय। हवाई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य हरियाणा है। मेरा पानी मेरी विरासत योजना शुरू हुई है हरियाणा में। सुल्तानपुर नेशनल पार्क और कालेश्वर नेशनल पार्क हरियाणा में है। सूरज कुंड लेक जो कि इंटरनेशनल मेला लगता है ये हरियाणा में है। और नॉर्थ इंडिया की सबसे बड़ा तितली कंजर्वेटिव पार्क गुरुग्राम हरियाणा में स्थापित किया जाएगा। करंट से रिलेट करें तो हाल ही में हरियाणा स्टेट में समर्पण पोर्टल की शुरुआत की गई है। मुख्यमंत्री हॉर्टिकल्चर इंश्योरेंस स्कीम लॉन्च की गई है हरियाणा गवर्नमेंट ने। और हाल ही में बाजरा को हरियाणा स्टेट की भावांतर भरपाई स्कीम के तहत शामिल किया गया है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं हरियाणा के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो इसका आंसर है Ranveer Singh. Ranveer Singh national basketball association के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं दोस्तों। बात करें नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन की तो इसका गठन किया गया था 1950 को और हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली, प्रेसिडेंट है के गोविंद राज। नेक्स्ट, हाल ही में टाटा टेक्नोलॉजी ने इनोवेशन को एनकरेज करने के लिए किस स्टेट के साथ एग्रीमेंट किया है? तो इसका आंसर है मणिपुर। मणिपुर के साथ टाटा टेक्नोलॉजी ने इनोवेशन को एनकरेज करने के लिए एग्रीमेंट साइन किया है दोस्तों। बात करें मणिपुर की तो इसकी कैपिटल है इम्फाल, चीफ मिनिस्टर है बीरेन सिंह और गवर्नर है ला गणेशन। लोकटक लेक जो कि लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है नॉर्थ ईस्ट इंडिया की, ये मणिपुर में है दोस्तों। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है इसलिए आपको याद रखना है। गो टू हिल 2.0 आउटरीच अभियान शुरू किया गया है मणिपुर में और भारत का बेस्ट पुलिस स्टेशन मणिपुर में है। जीआई टैग जो मिले हैं मणिपुर को वो देख लेते हैं तो चखाऊ चावल, मोरांगे फी सारी और काले चावल को जीआई टैग मिला है। साथ ही दोस्तों एलिफेंट चिली और तोमेंगलोंग ऑरेंज को भी हाल ही में जीआई टैग मिला है। और मणिपुर में जो इम्पोर्टेंट त्यौहार मनाए जाते हैं वो है लाई हरोबा और शिरुई लिली। दोस्तों क्वेश्चन पूछा जाता है इसलिए आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में किसने my life in full work family and future book लिखी है? तो इसका आंसर है इंदिरा नूई। इंदिरा नूई ने my life in full work family and future book लिखी है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इनका नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में किस स्टेट गवर्नमेंट ने श्याम सुंदर ज्याणी को लैंड फॉर लाइफ अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर है राजस्थान। राजस्थान में श्याम श्याम सुंदर ज्याणी को लैंड ऑफ लाइफ अवार्ड से सम्मानित किया गया है। श्याम सुंदर ज्याणी एक प्रोफेसर हैं और इन्होंने लैंड कंजर्वेशन के लिए काम किया है, इसलिए इनको अवार्ड मिल रहा है। Next, All India Management Association A I M A के न्यू प्रेसिडेंट कौन बने हैं? तो इसका आंसर है सी के रंगनाथन। सी के रंगनाथन को ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन का न्यू प्रेसिडेंट बनाया गया है। बात करें ए I am ए यानी कि ऑल इंडिया मैनेजमेंट एसोसिएशन की, तो इसका, इसकी स्थापना की गई थी 1957 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली। नेक्स्ट, हाल ही में वियोकॉम 18 के न्यू सीईओ किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका आंसर है ज्योति देश पांडे। ज्योति देश पांडे को वियोकॉम 18 का न्यू सीईओ अपॉइंट किया गया है। वियोकॉम 18 इसका गठन किया गया था 2007 में, हेडक्वार्टर है मुंबई, महाराष्ट्र। नेक्स्ट, हाल ही में इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे कब मनाया गया? तो इसका आंसर है थर्टी दिसंबर। थर्टी दिसंबर को इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे मनाया गया है। इसकी थीम थी यूनाइटेड इन ट्रांसलेशन। अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश Current Affairs की। तो हाल ही में चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने कहा वर्ल्ड लेवल हॉकी स्टेडियम बनाने का निर्णय लिया है। तो इसका आंसर है भोपाल और ग्वालियर। भोपाल और ग्वालियर में चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने वर्ल्ड लेवल हॉकी स्टेडियम बनाने का निर्णय लिया है। चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने टोक्यो ओलंपिक में पार्टिसिपेट करने वाली वुमेन हॉकी टीम की हर एक प्लेयर को 31 लाख रुपीस से सम्मानित करते हुए ये अनाउंसमेंट किया है। टोक्यो ओलंपिक में वुमेन हॉकी टीम सेमीफाइनल में अर्जेंटीना से हार गई थी दोस्तों, इसे भी आपको याद रखना था। इसकी कैप्टन थी रानी रामपाल और गोलकीपर थी गुरजीत कौर। नेक्स्ट, हाल ही में मध्य प्रदेश के कौन से डिस्ट्रिक्ट को चिन्नौर धान के लिए जीआई टैग मिला है? तो इसका आंसर है बालाघाट। दोस्तों ये इंपॉर्टेंट है, इसे आपको याद रखना है कि बालाघाट को चिन्नौर धान के लिए जीआई टैग मिला है। बात करें बालाघाट की तो इसके जबलपुर डिवीजन में आता है और इसे शिकारियों का स्वर्ग यानी कि हंटर्स पैराडाइज और मैग्नीज सिटी के नाम से जाना जाता है। Kirnapur industrial development centre Balaghat में है, यहाँ बैगा ट्राइब रहती है दोस्तों, इसे भी आपको याद रखना है। एशिया की सबसे बड़ी underground manganese mine Bharveli mine यही है। मलाजखंड माइन जो कि कॉपर सिटी के नाम से भी जाना जाता है, इसे भी आपको याद रखना है। फेमस वाटरफॉल्स हैं गंगुल वाटरफॉल्स और मलधार वाटरफॉल्स, ये माल, बालाघाट में ही हैं। तो ये था आज का डिस्कशन दोस्तों, I hope आप लोग को पसंद आया होगा। आज का क्वेश्चन है, हाल ही में रोजा बॉन्डेड रमजाने को किस देश की first women prime minister appoint किया गया है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑडियो आर्टिकल पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट एंड शेयर करें। जय।